नमस्ते दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल पर स्वागत करते हैं। दोस्तों, आज मैं आपको कंट्रोल के साथ यूज़ करने वाले A to Z सारे shortcut keys को वन बाय वन दिखाऊंगा, जो कि आप माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, एक्सेल या फिर पावर पॉइंट में यूज़ कर सकते हो। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले सी टी आर एल ए, जिससे आप किसी भी टेक्स्ट को एक ही साथ सिलेक्ट कर सकते हो, मतलब कि सिलेक्ट ऑल। इसके बाद हम देखेंगे सी टी आर एल बी, जिससे हम किसी भी टेक्स्ट को सिलेक्ट करके बोल्ड कर सकते हैं, bold C T R L B press करके। फिर हम देखेंगे सी टी आर एल सी, जिससे होगा क्या, कॉपी, किसी भी टेक्स्ट को आप कॉपी कर सकते हो। फिर हम देखेंगे सी टी आर एल डी, जिससे फॉन्ट डायलॉग बॉक्स ओपन होगा, जहाँ से आप फॉन्ट, फॉन्ट स्टाइल, कलर ये सारे चेंज कर सकते हो। फिर हम देखेंगे सी टी आर एल ई, जिससे अलाइनमेंट को सेंटर कर सकते हैं, टेक्स्ट जो अलाइनमेंट है इसको हम सेंटर कर सकेंगे C T R L E press करके। इसके बाद C T R L F, C T R L F से होता है फाइंड, आप किसी भी टेक्स्ट को फाइंड कर सकते हैं C T R L F press करके, ठीक है। फिर हम देखेंगे सी टी आर एल जी, जिससे हम गो टू, मतलब कि किसी भी टेक्स्ट में पेज नंबर में जा सकते हैं। इसके बाद सी टी आर एल एच, जिससे हम किसी भी टेक्स्ट को रिप्लेस कर सकते हैं। रिप्लेस करने के लिए हम C T R L H use करते हैं। फिर C T R L I, I से सिलेक्ट करके किसी भी टेक्स्ट को आप इटालिक कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट आपका आएगा J, J C T R L J stands for आप अलाइनमेंट को जस्टिफाई कर सकते हो, मतलब कि दोनों साइड से बराबर होगा अलाइनमेंट। जे के बाद अभी के, सी टी आर एल के, जो कि यूज़ होता है हाइपर लिंक करने के लिए। एम एस वर्ड में हाइपर लिंक अगर आपको यूज़ करना है, आप शॉर्टकट में C T R L K use कर सकते हो। फिर आएगा सी टी आर एल एल, जिससे हम अलाइनमेंट को लेफ्ट अलाइनमेंट में सेट कर सकते हो, टेक्स्ट अलाइनमेंट को, ठीक है। फिर आएगा सी टी आर एल एम, जिससे हम इंडेंट सेट कर सकते हैं, टेक्स्ट के पहले हम इंडेंट को सेट कर सकते हैं C T R L M press करके। फिर आएगा सी टी आर एल एन, जिससे हम कोई भी न्यू डॉक्यूमेंट को ले सकते हैं। आप अगर C T R L N press करते हो तो ऑटोमेटिकली एक नया डॉक्यूमेंट ओपन हो जाएगा। इसके बाद हम आएंगे C T R L O. C T R L O से आप किसी भी सेव किए हुए डॉक्यूमेंट को ओपन कर सकते हो C T R L O press करके शॉर्टकट से। फिर हम आएंगे सी टी आर एल पी, जिसको हम यूज़ करते हैं प्रिंट करने के लिए। अगर आप किसी भी डॉक्यूमेंट को प्रिंट करना चाहते हो तो आप C T R L P use कर सकते हैं। इसके बाद हम C T R L Q use कर सकते हैं रिवर्स इंडेंट के लिए, रिवर्स इंडेंट यूज़ करने के लिए।
इसके बाद सी टी आर एल आर, जिससे हम अलाइनमेंट को, मतलब कि टेक्स्ट अलाइनमेंट को राइट सेट कर सकते हैं, राइट अलाइनमेंट के लिए, ठीक है। फिर हम आएंगे सी टी आर एल एस, जिससे हम सेव कर सकते हैं किसी भी डॉक्यूमेंट को। अगर आपको सेव करना है आप शॉर्टकट के लिए C T R L S press कर सकते हैं। इसके बाद आएगा सी टी आर एल टी, जिसको हम यूज़ करते हैं इंडेंट को हैंगिंग करने के लिए, मतलब एक ही जगह में इंडेंट को सेट करने के लिए। इसके बाद हम देखेंगे सी टी आर एल यू, जिसको हम अंडरलाइन, मतलब कि टेक्स्ट को अगर अंडरलाइन करना है तो आप सिलेक्ट करके C T R L U press कर सकते हैं। फिर हम देखेंगे सी टी आर एल वी, जिसको हम पेस्ट करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। सी टी आर एल वी जिसको हम पेस्ट करने के लिए यूज़ करेंगे। फिर आएगा सी टी आर एल डब्ल्यू, जिसको हम सेव एंड क्लोज दोनों काम ही होता है, पहले सेव होता है फिर इससे आप क्लोज भी कर सकते हो C T R L W press करके। फिर आएगा सी टी आर एल एक्स, जिसको हम कट करने के लिए यूज़ करते हैं, कट। आप किसी भी टेक्स्ट को कट करने के लिए C T R L X use कर सकते हैं। फिर हम देखेंगे सी टी आर एल वाई, जिससे हम लास्ट जो वर्क है, मतलब लास्ट जो आपने किया है इसको रीडू कर सकते हैं, मतलब दोबारा से कर सकते हैं। इसके बाद हम देखेंगे सी टी आर एल जेड, जिससे हम लास्ट जो वर्क है उसको हम अनडू कर सकेंगे, मतलब जो मैंने किया है उसको फिर से वापस ले सकेंगे। तो यहाँ पे सारे shortcut keys ख़त्म होते हैं। इस वीडियो में मैंने आपको A to Z C T R L के साथ यूज़ करने वाले shortcut keys को दिखाया है। वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा। Thank you for watching the video. Please keep your support.